Mr. Madhav Singh, this is to inform you that the East Coast Mall in Chennai has been hijacked.
ஆனா இவன் இப்படி ஒருத்தன் உள்ள இருக்கும்போது இல்ல is a fucking beast.
तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फ़िल्म की बात करने वाले हैं, उसका नाम है बीस। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों, नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है, जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे, उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की, तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है।
और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है।
और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है।
और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है, लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है, लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है।
और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है।
और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है।
इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है, लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है बीस्ट। ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है।
इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है, लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है Beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी। और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोइरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है।
इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इन्फॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सबको जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर अब बात कर ली जाए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को 36 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जिस ज़बरदस्त किस्म की तमिल की फिल्म की बात करने वाले हैं उसका नाम है beast. ये एक ज़बरदस्त किस्म की एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म है। इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को thalapathy vijay देखने को मिलेंगे, जो कि एक रो एजेंट होते हैं और इनका इस फिल्म में वीरा का रोल होता है। और साथ ही दोस्तों नहायत खूबसूरत अदाकारा पूजा हेगड़े भी इस फिल्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिन्होंने इस फिल्म में प्रीति का रोल अदा किया है। और साथ ही और भी बहुत से अहम नाम इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिनमें से अपर्णा दास, राधिक और इनके अलावा और भी बहुत सी अहम कास्ट इस फिल्म में शामिल की गई है। और अगर दोस्तों इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की कहानी की बात कर ली जाए तो फिल्म में एक बहुत ख़तरनाक किस्म का विलन होता है जिसका नाम उमर फारूक होता है, जो कि बहुत बड़ा टेररिस्ट होता है। और इसको पकड़ने के लिए और इस खतरनाक मिशन के लिए एक ज़बरदस्त और बहुत अक्लमंद ऑफिसर की ज़रूरत होती है। इसके लिए वीरा को बुलाया जाता है और किसी तरह वीरा की कोशिशों से विलन को पकड़ लिया जाता है। लेकिन विलन को पकड़ने के लिए वीरा के से जो ब्लास्ट होता है उसमें एक बच्ची मर जाती है, जिसका जिम्मेदार वीरा खुद को समझता है और फिर वो एजेंट यानी कि रो का काम छोड़ देता है। हालांकि इसके पीछे वीरा की कोई गलती नहीं होती और जो ऑफिसर इस मिशन को सैटेलाइट के ज़रिए कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने वीरा को इंफॉर्मेशन ही ऐसी दी होती है कि इसके मुताबिक पूरा रास्ता क्लीन होता है और आसपास कोई लोग नहीं होते, इसलिए वीरा इस पर यानी कि विलन पर अटैक करने के लिए ब्लास्ट कर देता है। लेकिन फिर भी वीरा इन सब का जिम्मेदार खुद को समझ रहा होता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है।
और फिर वो कौन सा मिशन करके आखिर में सब कैसे ठीक करता है और आखिर में फिल्म का एंड क्या होगा, इस सब को जानने के लिए दोस्तों आपको इस फिल्म को ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर इस फिल्म के बजट की बात कर लीजिए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा बड़ा रखा गया था, यानी इस फिल्म को छत्तीस करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया था। और इस फिल्म की अगर स्क्रीन प्ले की बात कर ली जाए तो इसको रेयान ईगल्स की तरफ से इसकी स्क्रीन प्ले की गई थी और इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट दोस्तों यूनिवर्सल पिक्चर की तरफ से किया गया था। और अगर आप बात कर लीजिए इस फिल्म की ज़बरदस्त किस्म की डायरेक्शन की तो इस फिल्म को बालस्तर कमाकर ने डायरेक्ट किया था। और साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के प्रोडक्शन की बात भी कर लीजिए कि इस फिल्म को किसने प्रोड्यूस किया था, तो दोस्तों इस ज़बरदस्त फिल्म को कलानिधि मारन और लोयरन डार की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।